नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे लॉकडाउन फोर के बारे में। बिहार में कोरोना महामारी के संक्रमण की रोकथाम को लेकर सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। आपको बता दें कि 8 जून तक लॉकडाउन को बढ़ा दिया गया है। ऐसे में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कोरोना के मद्देनजर लॉकडाउन को बढ़ाने का फैसला लिया है। सरकार की ओर से नई गाइडलाइन जारी कर दी गई है। लॉकडाउन को लेकर इस बार कुछ खास छूट दी गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने लिखा है कि कोरोना संक्रमण को देखते हुए लॉकडाउन को एक सप्ताह अर्थात 8 जून 2021 तक के लिए बढ़ाने का निर्णय लिया गया है, परंतु व्यापार के लिए अतिरिक्त छूट भी दी जा रही है। सभी लोग मास्क पहने और सामाजिक दूरी बनाए रखें। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी गाइडलाइन में कई चीज़ों में छूट दी गई है। आइए उसे हम एक एक कर जानेंगे। जारी गाइडलाइन में कहा गया है कि सभी सरकारी कार्यालय 25 प्रतिशत उपस्थिति के साथ चार बजे अपराह्न तक खुलेंगे। गैर सरकारी कार्यालय अभी बंद रहेंगे। इसमें यह भी कहा गया है कि आवश्यक सेवाओं जैसे जिला प्रशासन, पुलिस, सिविल डिफेंस, विद्युत आपूर्ति, जल आपूर्ति, स्वच्छता, फायर ब्रिगेड, स्वास्थ्य, पशु स्वास्थ्य, आपदा प्रबंधन, दूरसंचार, डाक विभाग संबंधी कार्यालय, कोषागार एवं उनके संबंधित वित्त विभाग के कार्यालय, खाद्यान्न की अधिप्राप्ति से संबंधित कार्यालय, पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग की अतिरिक्त गतिविधियों से संबंधित कार्यालय यथावत कार्य करते रहेंगे। इसके साथ ही यह भी कहा गया है कि अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, सचिव, विभागाध्यक्ष के द्वारा विभाग के अत्यावश्यक कार्यों के लिए न्यूनतम कर्मचारियों के साथ कार्यालय खोला जा सकेगा। न्यायिक प्रशासन से संबंध में माननीय उच्च न्यायालय द्वारा लिया गया निर्णय प्रभावी होगा। सभी दुकानें एवं प्रतिष्ठान एक दिन बीच करके सुबह छः बजे से दो बजे अपराह्न तक खुलेंगे। जिला प्रशासन इस संबंध में आदेश निर्गत करेगा। लेकिन बैंकिंग, बीमा एवं एटीएम संचालन से संबंधित प्रतिष्ठान, गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों के कार्यालय गतिविधियां खुली रहेंगी। इसके साथ ही साथ औद्योगिक एवं विनिर्माण कार्य से संबंधित प्रतिष्ठान खुले रहेंगे। सभी प्रकार के निर्माण कार्य जारी रहेंगे। ई कॉमर्स से जुड़ी सारी गतिविधियां एवं कुरियर सेवाएं जारी रहेगी। कृषि एवं इससे जुड़े कार्य जारी रहेंगे। प्रिंट एवं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया खुले रहेंगे। टेलीकम्युनिकेशन, इंटरनेट सेवाएं, ब्रॉडकास्टिंग एवं केबल सेवाओं से संबंधित गतिविधियां भी जारी रहेगी। पेट्रोल पंप, एलपीजी, पेट्रोल आदि से संबंधित खुदरा एवं भंडारण प्रतिष्ठान भी जारी रहेंगे। आवश्यक खाद्य सामग्री तथा फल एवं सब्जी, मांस, मछली, दूध, पीडीएस की दुकानें शहरी तथा ग्रामीण क्षेत्र में सुबह छः बजे से दो बजे तक के लिए खुली रहेंगी। साथ ही इस बात का भी ध्यान रखा जाएगा कि कहीं भीड़ भाड़ की स्थिति उत्पन्न न हो। दुकानदारों को यह भी निर्देश दिया गया है कि सभी लोगों को हमेशा मास्क पहनना होगा। दुकानदार द्वारा कर्मियों एवं आगंतुकों के उपयोग हेतु सैनिटाइजर की व्यवस्था अनिवार्य होगी। इसके साथ ही साथ दुकान प्रतिष्ठान में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा। अगर दुकानदार इन नियमों का पालन नहीं करते हैं तो उन पर जिला प्रशासन की तरफ से कार्रवाई भी की जा सकती है। बाकी सभी कार्य वर्क फ्रॉम होम के आधार पर किए जा सकते हैं। अस्पताल एवं अन्य संबंधित स्वास्थ्य प्रतिष्ठान, उनके निर्माण एवं वितरण इकाइयों, सरकारी एवं निजी दवा दुकान, medical lab, nursing home, ambulance सेवाओं से संबंधित प्रतिष्ठान यथावत कार्य करते रहेंगे। अगली जो गाइडलाइन जारी की गई है उसमें कहा गया है कि सार्वजनिक स्थलों पर अनावश्यक आवागमन पूर्णतः प्रतिबंधित रहेगा। सभी प्रकार के वाहनों का परिचालन बंद रहेगा।
इसके अंतर्गत जो बातें कही गई उसमें है पब्लिक ट्रांसपोर्ट में निर्धारित बैठने की क्षमता के मात्र 50 प्रतिशत के उपयोग से अनु, अनुमति रहेगी। केवल रेल, वायुयान अथवा अन्य लंबी दूरी की यात्रा करने वाले अनुमान सेवाओं से संबंधित व्यक्तियों को ही सार्वजनिक परिवहन के उपयोग की अनुमति होगी। स्वास्थ्य से जुड़ी गतिविधियों के गाड़ी को आने जाने की छूट होगी। सरकारी कार्यालय में आने जाने वाले वाहनों को भी छूट होगी। वैसे वाहन जिसे जिला प्रशासन द्वारा ई पास बना है उन्हें भी आने जाने की छूट होगी। सही प्रकार के माल वाहकों को भी छूट मिलेगी। वैसे निजी वाहन जो हवाई जहाज या रेलवे की यात्रा के लिए यात्रा कर रहे हैं और उनके पास टिकट है उन्हें आने जाने की छूट होगी। अंतर्राज्यीय मार्गों एवं अन्य राज्यों को आने जाने वाले निजी वाहन को भी छूट दी गई है। अगर वाहन नियमों का पालन नहीं करते हैं तो वैसे लोगों को मोटर वाहन अधिनियम की धारा एक सौ उन्नासी एक के अंतर्गत जुर्माना किया जा सकेगा। इसके साथ ही सभी स्कूल, कॉलेज, कोचिंग संस्थान, ट्रेनिंग एवं अन्य शैक्षणिक संस्थान बंद रहेंगे। इस दौरान विद्यालय और विश्वविद्यालयों की भी सही परीक्षाएं नहीं ली जाएंगी। रेस्टोरेंट एवं खाने की दुकानें बंद रहेंगी। इनका संचालन केवल होम डिलीवरी के लिए सुबह से नौ बजे से रात के नौ बजे तक होगा। नेशनल हाईवे पर स्थित ढाबा टेक होम के आधार पर कार्य करेगा। होटल का संचालन अतिथि के लिए इन रूम डाइनिंग के अनुसार मान्य होगा। सही प्रकार के धार्मिक स्थल हैं जो वो बंद होंगे। सही प्रकार के सामाजिक, राजनीतिक, मनोरंजन, खेलकूद, शैक्षणिक, सांस्कृतिक एवं धार्मिक आयोजन समारोह जो है पूरी तरह से प्रतिबंधित होंगे। सभी cinema hall, shopping mall, club, swimming pool, stadium, gym, park, उद्यान पूरी तरह से बंद रहेंगे। सार्वजनिक स्थलों पर किसी भी प्रकार की आयोजन सरकारी एवं निजी तौर पर नहीं होगा। शादी विवाह में अधिकतम 20 व्यक्तियों की उपस्थिति की बात कही गई है। इसके साथ बारात में डीजे और बारात जुलूस की इजाज़त नहीं होगी। साथ ही साथ इसकी सूचना स्थानीय थाने को तीन दिन पहले भी देनी होगी। अंतिम संस्कार और श्राद्ध कार्यक्रम में 20 व्यक्ति ही अधिकतम शामिल हो सकते हैं। इन सभी प्रतिबंधों को लेकर जिलाधिकारी को भी पावर दिए गए हैं। जिला पदाधिकारी स्थानीय परिस्थितियों की समीक्षा कर उपयुक्त प्रतिबंधों के अतिरिक्त एवं अधिक सख्त प्रतिबंध लगा सकते हैं, किंतु किसी भी परिस्थिति में प्रतिबंधों को शिथिल नहीं कर सकते हैं। उपरोक्त आदेश के उल्लंघन करते हुए पाए जाने पर संबंधित के विरुद्ध आपदा प्रबंधन के अधिनियम 2005 की धारा इक्यावन से 60 एवं भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ अट्ठासी के प्रावधानों के अंतर्गत दंडात्मक कार्रवाई की जा सकती है। तो ये थी कोरोना गाइडलाइन जो कि बिहार सरकार की तरफ से जारी की गई है और यह जो है 8 जून तक पूरे बिहार में प्रभावी रहेगी। कोरोना गाइडलाइन को लेकर और भी ऐसे ही जानकारियों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।